ये वीडियो को Sponsor किया है Tenorshare के iCareFone ने। अगर आपको WhatsApp ट्रांसफर करना है Android to iPhone, iPhone to Android या फिर Android to Android, तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से सॉफ्टवेयर डाउनलोड एंड इंस्टॉल कर दीजिए। उसके बाद WhatsApp सिलेक्ट करके ट्रांसफर पे क्लिक कर दें। अब दोनों फोन्स को केबल के जरिए कंप्यूटर से कनेक्ट करके developer mode and USB debugging on कर दीजिए। उसके बाद ट्रांसफर पे क्लिक करिए। आपके सारे WhatsApp messages and WhatsApp media backup होने के बाद ट्रांसफर हो जाएंगे एक फोन से दूसरे फोन पे, और वो भी बड़ी आसानी से। Q&A with OlogynTech में वो क्वेश्चंस लेता हूं जो सबको हेल्पफुल रहे एंड जो क्वेश्चंस के आंसर मैं ऑलरेडी कोई और वीडियो में कवर कर चुका हूं उन क्वेश्चंस को मैं वापस रिपीट नहीं कर रहा हूं इस पर्टिकुलर सेशन में। तो अगर आपको भी कोई क्वेश्चन पूछना है तो इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में आप कमेंट भी कर सकते हो या फिर आप मेरे को फेसबुक या इंस्टाग्राम पे मैसेज भी कर सकते हो। लेकिन जब भी आप कोई क्वेश्चन पूछो तो आगे सिर्फ इतना लिख लीजिए हैशटैग AskOlogynTech, तो उसे होगा कि वो क्वेश्चन ढूंढने में मेरे को थोड़ी आसानी हो जाएगी। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Amit, welcome back to ologyntech in Hindi, it's time for technology. तो वीडियो शुरू करने से पहले शाउट आउट टू विकास सिंह जिन्होंने हमारे चैनल का मेंबरशिप लिया है। Thank you so much Vikas Singh. अगर आप में से कोई भी ये चैनल का मेंबरशिप लेना चाहता है नीचे ज्वाइन बटन में क्लिक करके कर सकते हो या फिर आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक भी मिल जाएगी। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले क्वेरी जो है फ्रॉम हॉबिट गेमिंग, ये पूछते हैं sir currently I am using iPhone SE 2020, should I upgrade in iPhone 12? तो iPhone SE 2020 में आपको मिलता है ए थर्टीन बायोनिक चिप जो आपको iPhone 11 में भी मिलता है एंड इसका जो फॉर्म फैक्टर है वो काफी छोटा है। इनफैक्ट इस फोन में आपको फिंगरप्रिंट सेंसर भी मिलता है जो आपको कोरोना वायरस के टाइम में थोड़ा हेल्प करेगा, क्योंकि अभी ज्यादातर लोगों को फेस मास्क पहन के रखना पड़ता है। तो बेसिकली iPhone SE उस पर्टिकुलर प्राइस ब्रैकेट के लिए काफी अच्छा फोन है एंड इनफैक्ट अभी भी ये फोन इतना पुराना नहीं है, इसलिए आप दो तीन साल और इसको यूज कर सकते हो। लेकिन अगर आपको हैवी यूज करना इंक्लूडिंग गेमिंग, अगर आपको बड़ी बैटरी चाहिए, बड़ा स्क्रीन चाहिए, बेटर कैमरा चाहिए including night photography, OLED screen चाहिए instead of LCD and above all अगर आपको 5G technology चाहिए तो आप iPhone 12 के लिए जरूर जा सकते हो। नेक्स्ट जो क्वेरी है वो है फ्रॉम मयंक आनंद। ये कहते हैं इनको कुछ हॉटस्पॉट में दिक्कत आ रही है कि एक फोन अगर हॉटस्पॉट के साथ कनेक्ट हो जाता है तो दूसरा फोन कनेक्ट नहीं होता है, उसके लिए उनको हॉटस्पॉट ऑन ऑफ करना पड़ता है एवरी सिंगल टाइम। तो मयंक भाई ये प्रॉब्लम मेरे को भी हुई है एंड उसके लिए मैंने एक सिंपल सा ट्रिक यूज किया है, दैट इज ये है कि आप जब हॉटस्पॉट को ऑन करते हो एंड जब दूसरे फोन से कनेक्ट करते हो आपको इतना ही करना है कि उस हॉटस्पॉट की जो स्क्रीन है आपके आईफोन में उसको आपको लाइव करके रखनी है, दैट इज आपको वो स्क्रीन को क्लोज नहीं कर देना है। तो सेटिंग्स में जहां पे हॉटस्पॉट को ऑन रखते हैं उसी स्क्रीन को आप खुला रखें, तब आप दूसरे फोन से जब कनेक्ट करोगे तो आसानी से कनेक्ट हो जाएगा, आपको ऑन ऑफ करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है फ्रॉम ऋषि शाह। ये कहते हैं उनके iPhone 11 में जो सेटिंग्स है उसमें सबसे ऊपर जहां उनका नाम लिखा हुआ था, जहां पे आपको एप्पल आईडी मिलती है, वो ग्रेड आउट हो जाता है। दैट इज उसके ऊपर जब वो क्लिक करते हैं तो उस पर्टिकुलर मेन्यू के अंदर वो जा ही नहीं पा रहे हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर मैं ऑलरेडी इनको दे चुका हूं इंस्टाग्राम पे, लेकिन फिर भी मैंने सोचा कि जिन लोगों को वही सेम प्रॉब्लम आ रही है उनके लिए मैं सॉल्यूशन इस Q&A सेशन में लेके आऊं। तो इनको जो मैंने सॉल्यूशन बताया वो ये है कि इनको सबसे पहले सेटिंग्स में जाना है, उसके अंदर स्क्रीन टाइम में जाना है। स्क्रीन टाइम के अंदर एक ऑप्शन मिलेगा कंटेंट एंड प्राइवेसी रिस्ट्रिक्शंस, वहां पे एकदम नीचे एक ऑप्शन आएगा अकाउंट चेंजेस, इसको सबसे पहले जाके डोंट अलाउ कर देना है। अब आपको सेटिंग्स की स्क्रीन एग्जिट कर देनी एंड वापस उसी जगह पे आना है, अब आपको इसको अलाउ कर देना है। एक बार ये प्रोसेस कर दोगे तो आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो ये एक छोटा सा ग्लिच है उन सब के लिए जो स्क्रीन टाइम यूज कर रहे हैं। लेकिन अगेन ये वाला प्रॉब्लम हर किसी को नहीं आता है, कुछ लोगों को ये प्रॉब्लम फेस हुई है एंड उसका यही एक सोल्यूशन है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है फ्रॉम कुंजन वैष्णव। ये कहते हैं सर आईफोन की ट्रिक्स एंड टिप्स जैसे आपने बहुत अच्छी तरीके से समझा है, प्लीज कृपया आप आईपैड प्रो के भी टिप्स एंड ट्रिक्स की वीडियो बनाएं, स्पेशली वो जो apple pencil के साथ पॉसिबिलिटीज क्या क्या है उससे related. Other than that all your videos are extremely helpful, thank you for imparting such an awesome knowledge. तो thank you so much Kunjan ji for your compliments. And जितने भी टिप्स एंड ट्रिक्स मैंने आपको आईफोन के लिए बताए वो आपके आईपैड के लिए भी काम करेगी। लेकिन अगर बात करें apple pencil की तो फिलहाल मैंने apple pencil पर्सनली ओन नहीं किया, इसलिए मैंने डिटेल उसको स्टडी नहीं किया है। एंड जैसे कि आप जानते हो कि जब तक मैं वो कोई भी प्रोडक्ट परचेज करके उसको अच्छी तरीके से यूज ना कर लूं तब तक उसका मैं फुल रिव्यू नहीं लेके आता हूं। लेकिन हाउएवर मैंने इस apple pencil को ब्रीफली यूज किया है कोई मेरे फ्रेंड के आईपैड के ऊपर एंड मेरे को उसका एक्सपीरियंस बहुत ही अनोखा लगा है। इनफैक्ट कुछ यूजेस जो मेरे को apple pencil पे अच्छी लगे वो आपको मैं ब्रीफली डिस्क्राइब भी कर देता हूँ यहाँ पे। तो नंबर वन चीज जो मेरे को बहुत ही पसंद आई वो है पाम रिजेक्शन। तो अगर आप पेंसिल से कुछ भी लिखते हो तो आपका यूजली जो पाम होता है वो आपके आईपैड पर रेस्ट होता है एंड उसके वजह से थोड़ा बहुत स्क्रिबल हो जाता है। लेकिन ये जो टेक्नोलॉजी वो सिर्फ आपके पेंसिल से ही सारे कमांड्स लेती है, आपके पाम से कोई भी उसमें स्क्रिबलिंग नहीं होती है। नेक्स्ट जो चीज मुझे बहुत ही पसंद आई वो इसकी प्रेशर सेंसिटिविटी। दैट इज अगर आपको थिक पेंसिल यूज करनी है, थिन पेंसिल करनी है यूज, तो वो आपके प्रेशर से डिटरमाइन हो जाता है। एंड थर्ड चीज जो मुझे इसमें पसंद आई वो है टिल्ट सेंसिटिविटी, जिसके वजह से आप शेडिंग भी कर सकते हो आपके कोई भी नोट्स में। तो कहने का मतलब आपके apple pencil से जो इंपॉर्टेंट चीजें आप कर सकते हो वो है drawing, tables, art creation, hand written notes भी आप ले सकते हो बड़ी आसानी से। राइट क्लिक इसका ऑलमोस्ट इतना अच्छा चलता है जितना आपको माउस में मिलता है। पीडीएफ्स में आप मार्कअप्स कर सकते हो, डबल टैप फंक्शन यूज कर सकते हो अगर आपको कोई भी पेंसिल का मोड चेंज करना है तो। एंड फाइनली apple pencil को अगर आपको बेस्ट तरीके से यूज करना है तो नोटेबिलिटी ऐप जरूर यूज करें, उसमें आपको बहुत सारे ऑप्शंस एंड फंक्शंस मिलते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है फ्रॉम गिरिराज मांझी। ये कहते हैं कि iOS 14.4 का जो अपडेट है उसके ऊपर कोई वीडियो बनाओ एंड क्या इनको ये अपडेट करना चाहिए या नहीं। तो iOS 14.4 पे मैं एक डिटेल वीडियो तो नहीं बना रहा हूं, लेकिन मैं आपको शॉर्ट एंड स्वीट में बता देता हूं क्या आपको इसमें अपडेट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। अब iOS 14.4 में काफी सारे बग फिक्सेस आ चुके हैं, इंक्लूडिंग मेरे को एक प्रॉब्लम आता था, कोई भी ऐप जब मैं क्लोज करता था तो मेरे को हल्का सा लैग देखने को मिलता था एंड अब जब मैंने iOS 14.4 पे अपडेट कर दिया तो वो लैग मेरे केस में हट चुका है। हाउएवर काफी सारे लोगों को अभी भी वो दिक्कत आ रही है, अभी भी वो लैग दिख रहा है उनको। एंड अगर बैटरी की बात करें तो मेरे को कोई भी ना तो इंप्रूवमेंट दिखा ना उसकी बैटरी खराब हुई है। जो बैटरी मेरी iOS 14.3 में चलती थी वैसा ही परफॉर्मेंस 14.4 में भी देखने को मिल रहा है। लेकिन सबसे बड़ा इंप्रूवमेंट जो इस पर्टिकुलर iOS में आया है वो है security update with relation to malicious app activity. तो जी हाँ, हर iOS में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हो सकती है, लेकिन इस पर्टिकुलर iOS में आपको जरूर अपडेट करना चाहिए, स्पेशली because इसमें सिक्योरिटी अपडेट्स आपको मिलते हैं एंड कुछ बग फिक्सेस भी आपको मिल जाते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है फ्रॉम अब्दुल रहमान। ये कहते हैं ई सिम को डीएक्टिवेट करके फिजिकल सिम में कैसे इसको कन्वर्ट किया जाए। तो दोस्त इसके दो सोल्यूशन है। नंबर वन, आपका जो भी स्टोर हो गया, वेदर वोडाफोन स्टोर है, एयरटेल स्टोर है या फिर जियो स्टोर है, वहां पे जाके आपको एक बार सबसे पहले आपका ई सिम डिलीट कर देना पड़ेगा आपके फोन से। उसके बाद वो लोग आपको एक फिजिकल सिम देंगे और वो नंबर आपके फिजिकल सिम में कन्वर्ट हो जाएगा। दूसरा जो तरीका, उसके लिए मैंने वोडाफोन से बात की एंड उन लोग ने मेरे को ये बोला कि आपका जो भी पुराना फिजिकल सिम था जिसमें से आपने ई सिम में कन्वर्ट किया था, वो फिजिकल सिम आपको संभाल के रखना है एंड जब भी आप उनको ईमेल करोगे तो वो आपका ई सिम जो नंबर है वो आपके वही पुराने वाले फिजिकल सिम में ट्रांसफर करके देंगे। लेकिन ये चीज मैंने ट्राई पर्सनली नहीं किया है, ना कि उन लोगों ने मेरे को डॉक्यूमेंट करके बोला, लेकिन फोन पे ये चीज मेरे को कंफर्मेशन दिया है उन लोगों ने, इसलिए ये सेकंड एक ऑप्शन या पॉसिबिलिटी है विद वोडाफोन। एंड अगर एयरटेल एंड जियो की बात करें तो उनसे मैंने ये चीज कंफर्मेशन नहीं ली है, लेकिन जो फिजिकल स्टोर वाला जो ऑप्शन है वो आपको तीनों ही सर्विस प्रोवाइडर में मिल जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है फ्रॉम ईशान शर्मा। ये पूछते हैं कि iPhone 11 में जो पावर बटन एंड कॉल का ऑप्शन आता है उसको कैसे डिसेबल किया जाए। That is, अगर आप कोई भी कॉल के ऊपर हो एंड अगर आपको वो कॉल डिस्कनेक्ट करना है तो आप पावर बटन में जैसे ही क्लिक करोगे तो कॉल डिस्कनेक्ट हो जाता है। तो जहां तक मुझे पता है ऐसे कोई भी आपको ऑप्शन नहीं देता है एप्पल जिसमें ये वाला पावर बटन का एंड कॉल का ऑप्शन आप डिसेबल कर सको। तो पावर बटन से जो कॉल एंड होता है उसको डिसेबल नहीं किया जा सकता to the best of my understanding. Next जो क्वेश्चन है वो है फ्रॉम म्यूजिक सोल। ये कहते हैं thank you brother, nice information, but my question is Apple Music subscription अगर कैंसिल कर देते हैं तो जो भी सॉन्ग्स उन्होंने डाउनलोड किए वो रहेंगे या फिर डिलीट हो जाएंगे। तो दोस्त अगर आप एप्पल म्यूजिक सब्सक्रिप्शन कैंसिल कर देते हो तो जो भी सॉन्ग्स आपने एप्पल म्यूजिक से डाउनलोड किए वो आपके डिलीट हो जाएंगे। लेकिन अगर आपने कोई भी सॉन्ग्स आईट्यून्स के थ्रू ट्रांसफर किए from your laptop to your iPhone तो वो फिर भी रहेंगे, वो डिलीट नहीं होंगे। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है फ्रॉम संजय रॉय चौधरी। ये पूछते हैं वाई सैमसंग S20 plus की camera is better than iPhone 11। तो वैसे देखा जाए तो S20 plus as well as iPhone 11 दोनों में आपको 12 मेगापिक्सल की कैमरा मिलती है, लेकिन फर्क आता है उसके हार्डवेयर में एंड इसी हार्डवेयर की वजह से आपको जो शार्पनेस देखने को मिलती है वो S20 plus में थोड़ी सी बेटर मिलती है compare to iPhone 11। And since हम हार्डवेयर की बात कर ही रहे हैं तो आपको जो इसमें सेंसर साइज मिलती है S20 plus में वो मिलती है one by one point seven six inch, जबकि iPhone 11 में आपको मिलती है one by two point five five inch. तो पहला डिफरेंस तो आपको सेंसर साइज में ही मिल गया एंड उसके वजह से आपको जो पिक्सल साइज मिलती है वो भी बड़ी मिलती है S20 plus compare to iPhone 11, that is 1.8 microns आपको मिलती है S20 plus में, जबकि iPhone 11 में आपको सिर्फ मिलती है 1.4 माइक्रॉन्स। एंड सबसे अच्छी चीज जो S20 plus में ये है कि उसमें वो पिक्सल बिनिंग नहीं करता है। तो सिंस आपको S20 plus में बड़ा सेंसर मिलता है, बड़ी पिक्सल साइज मिलती है, इसके वजह से इसमें जो शार्पनेस आपको मिलती है वो थोड़ी सी बेटर मिलती है iPhone 11 से। एंड प्लस आपको iPhone 11 में एलसीडी।
स्क्रीन मिलती है, इसलिए वो फोटो जब आप देखते हो तो आपको S20 प्लस में ज्यादा बेटर देखने को मिलती है जिसमें आपको ओलेड स्क्रीन मिलती है। लेकिन अगेन पर्सनली स्पीकिंग मैं फिर भी iPhone 11 प्रेफर करता हूँ क्योंकि उसमें मेरे को better OS, better performance and better security मिलती है। नेक्स्ट एंड आखिरी जो क्वेश्चन है वो है फ्रॉम रवि विश्वकर्मा। इनके दो क्वेश्चन है। नंबर वन ये पूछते हैं कि आईफोन 4G वाले 5G में अपग्रेड हो सकते हैं क्या? तो दोस्त 5G जो टेक्नोलॉजी वो है हार्डवेयर बेस्ड ना कि सॉफ्टवेयर बेस्ड, एंड इसी वजह से जो आईफोन्स 4G को सपोर्ट करते हैं उनके ऊपर कोई iOS अपडेट लाके उनको 5G में कन्वर्ट नहीं किया जा सकता है। लेकिन जब भी 5G लॉन्च होगा उसका मतलब ये नहीं कि आपका जो आईफोन जो 4G सपोर्ट करता है वो कंप्लीटली ऑब्सोलीट हो जाएगा, उसमें आपको 4G की स्पीड तो मिलने ही वाली है। इतना ही फर्क होगा कि आपको 5G जितनी स्पीड नहीं मिलेगी लेकिन 4G स्पीड तो फिर भी मिलने वाली है उसमें। एंड दूसरा एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन है इनका वो ये है कि iPhone 5G दोनों सिम में 5G चलाएगा या फिर सिर्फ प्राइमरी सिम पे चलाएगा। तो यहाँ पे एक बहुत ही शॉकिंग ट्रूथ है 5G के बारे में, दैट इज अगर आप डुअल सिम यूज करते हो तो आप 5G उस पर्टिकुलर आईफोन में यूज ही नहीं कर सकते हो। तो एप्पल ऐसा कहता है कि अगर आपको 5G यूज करना है तो आप डुअल सिम को डीएक्टिवेट कर दो, एंड अगर आपको डुअल सिम यूज करना है तो आपका 5G चलने ही नहीं वाला है। तो ये मेरे लिए एक बहुत ही बड़ा शॉकिंग फैक्ट है, दैट इज आपको डिसाइड करना या तो डुअल सिम यूज करो या फिर 5G यूज करो, दोनों आप iPhone 12 की पूरी सीरीज में यूज ही नहीं कर सकते। तो इतना ही था दोस्तों इस वीडियो के लिए। कुछ और क्वेश्चन भी मैंने शॉर्टलिस्ट करके रखे जो मैं अगले Q&A वाले वीडियो में कवर करूंगा। लेकिन फिलहाल अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा है तो लाइक एंड शेयर जरूर करें, एंड अगर इस चैनल पे आप पहली बार आए हो तो इस चैनल सब्सक्राइब कर सकते हो, एंड साथ में जो बेल आइकन है वो जरूर दबाएं। देखते रहिए ologyntech in hindi और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।